हेलो फ्रेंड्स, मैं आज आप लोगों के लिए न्यू टॉपिक लेके आया हूँ O H T overhead tank का bottom dome का BBS kaise nikalte hai, bottom dome का हम cutting length kaise nikalte hai. आपको लोगों के सामने ये हमारा आरसी ड्राइंग का एक सेक्शन दिख रहा होगा। यहाँ से ये bottom dome है, ये हमारा top dome है। तो हम ये आज हम डिस्कस करने वाले हैं कि ये bottom dome का BBS kaise निकालेंगे, यहाँ से लेके यहाँ तक का cutting length kaise nikalte hai. इस वीडियो में पूरा एक एक मैं स्टेप बाय स्टेप पूरा बताने वाला हूँ, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखें, एक स्टेप भी मिस मत करें, तभी आपको क्लियर समझ में आ पाएगा। अगर आप मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। चलिए मैं आपको आज पूरा एक एक मैं स्टेप बाय स्टेप में डिटेल से आगे बताता हूँ कि इसका हम cutting length kaise निकालेंगे, इसका BBS kaise बनाते हैं। मैं आपको पूरा एक एक स्टेप बाय स्टेप मैं आपको आगे समझाता हूँ। जैसे कि, जैसे कि आप लोगों के सामने ये दिख पा रहा होगा, ये हमारा bottom dome का हम डायग्राम बनाए हैं। ऐसे ही हमारा bottom dome होता है, ठीक। ये हमारा कॉलम है, कॉलम के साथ में ये बीम आता है, ठीक। जो हमारा ये बीम है कॉलम के साथ में आता है। बीम का चौड़ाई कितना है, चार सौ पचास एम एम, चार सौ पचास एम एम, ठीक है। ये हमारा यहाँ से सेंटर टू सेंटर जो डाया दिया है कितना, छः मीटर दिया हुआ है, ठीक है। तो हमारा अंदर से अंदर जो हमारा डाया हो जाएगा पाँच मीटर पाँच सौ पचास एम एम, ठीक है। तो हम जब हम दो सौ पच्चीस इधर से माइनस कर लेंगे, दो सौ, दो सौ पच्चीस एम एम इधर से माइनस कर लेंगे हम सेंटर से, तो हमारा पाँच हज़ार पाँच सौ पचास एम एम यानी पाँच मीटर पाँच सौ पचास एम एम हमारा अंदर अंदर डाया हो जाएगा, ठीक। तो ये हमारा ड्राइंग में यहाँ से आपको ध्यान से देखिएगा, किसी भी O H T overhead tank में यहाँ से हमको एक रेडियस दिया होता है, ठीक है, जो हमारा सेंटर से रेडियस दिया होता है, ठीक है, गिवन रहता है किसी भी ड्राइंग में हमको यहाँ से सेंटर से हमको रेडियस दिया होता है, ठीक है। और ये हमारा जहाँ से बॉटम, bottom dome हमारा जहाँ से चालू होता है वहाँ से ये सेंटर का हमको डिस्टेंस निकाल लेना है। अगर बॉटम का दिया है तो आपको सेंटर निकाल लेना है, टॉप का तो अगर ये हाइट दिया है तो हमको सेंटर निकाल लेना है। तो हमारे ड्राइंग में यहाँ से जहाँ से bottom dome चालू हो रहा है वहाँ से सेंटर का डिस्टेंस दिया हुआ है कितना, एक मीटर, ठीक। ये, ये भी, ये भी गिवन है एक मीटर, ये भी गिवन। ये तो हमारा किसी भी स्ट्रक्चर में हमारा O H T overhead tank में ये हमारा रेडियस गिवन दिया होता है। ये हमारा कई बार क्या होता है बॉटम में दे देता है, कई बार टॉप में दे देता है, तो आपको यहाँ पे सेंटर में निकाल लेना है, ठीक। तो आपको क्लियर हो गया कि इसका डाया कितना है, सेंटर टू सेंटर डाया कितना है, अंदर से अंदर कितना डाया है, ठीक है। तो आप एक चीज़ ध्यान रखिएगा, जो मैं आपको सेक्शन स्टील वाले सेक्शन में आप ध्यान से देखिएगा, ये जो हमारा ये हमने यहाँ डबल जाल है, ठीक है। तो हमारा बॉटम में एक जाल हो गया, एक टॉप में जाल है, ठीक है, स्टील है, एक हमारा बॉटम स्टील, हमारा टॉप स्टील। तो बॉटम जो स्टील है उसको हमने बार मार्क वन कर दिया, जो हमारा टॉप स्टील है इसको हमने बार मार्क टू कर दिया, ठीक है। ये हमारा जो कंक्रीट के जो भराई है एक सौ पचहत्तर एम एम है, टॉप में फोर्टी फाइव एम एम कवर है, बॉटम में भी फोर्टी फाइव एम एम कवर है, ठीक। आपको क्लियर। तब आपको यहाँ पर देखिएगा हमारा बार मार्क जो वन है यानी बॉटम जो स्टील है उसका हमको cutting length निकालना है, ठीक है। तो वो ध्यान से रखिएगा, स्टील सेक्शन में आप देखिएगा ध्यान से, O H T overhead tank में जो हमारा जहाँ से bottom dome चालू होता है उससे अंदर तक हमारा जो लास्ट जो बीम होता है वहाँ तक स्टील कवर इधर से पचास एम एम छोड़ के आया होता है। इस साइड भी सेम टू सेम यहाँ तक स्टील आया हुआ है, तो आपको यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस मालूम चल गया। तो आप स्टील तो लेकिन आपका यहाँ तक आया हुआ है, ठीक है। तो आपको ये हमारा पाँच हज़ार पाँच सौ पचास एम हमको पता है, तो हम यहाँ से चार सौ एम एम इधर ऐड कर लेंगे, चार सौ एम एम इधर ऐड कर लेंगे, तो हमारा जहाँ तक स्टील गया है वहाँ से वहाँ तक का डाया मालूम चल जाएगा, ठीक। तो एक चीज़ क्लियर हो गया। तो अब हमको निकालना है क्या कि bottom dome जो है उसका हमारा बॉटम जो स्टील है, बार मार्क जो वन है, जो हमने बॉटम स्टील का नाम दिया है बार मार्क वन, ठीक है, बार मार्क वन को हमको रेडियस पता करना है। ये तो सेंटर का रेडियस दिया है ना, बार मार्क वन का यानी जो बॉटम जाल है उसका हमको रेडियस मालूम करना है। तो सेंटर से 42.5 mm हम माइनस कर देंगे, आपको कैलकुलेशन कर लीजिएगा कि सेंटर से हमारा जो बॉटम मार्क है उसका रेडियस कितना होगा। तो जो हमारा सेंटर को रेडियस दिया है उसमें से हम यहाँ से कैलकुलेशन में माइनस कर लेंगे जो हमारा जो बॉटम स्टील बार है उसका रेडियस कितना होगा। तो हमको रेडियस भी मालूम चल गया, ठीक है, बॉटम बार का, और हमको डाया भी मालूम चल गया कि हमारा सेंटर टू सेंटर कितना डाया है, अंदर से अंदर कितना डाया है, और हमारा जो स्टील जहाँ तक गया है वहाँ तक का डाया कितना है। ये आपको कैलकुलेशन कर लेना है। जो हमको अंदर अंदर मालूम है, चार सौ पचास, चार सौ इधर, चार सौ पचास एम एम का हमारा बीम है, चार सौ पचास तो पचास पचास इधर से कवर हो गया, तो हम चार सौ इधर ऐड कर लिए, चार सौ इधर ऐड कर लिए, तो हमारा जहाँ तक स्टील गया वहाँ तक का हमारा डाया मालूम चल गया। तो हमारा यहाँ से हाइट मालूम चल गया सेंटर तक कितना है, हमारा जो स्टील जो बार मार्क वन बॉटम जाल है उसका हमको cutting length निकालना है, तो उसको हमको रेडियस मालूम करना होगा। तो हमारा सेंटर का रेडियस दिया है, इसलिए हमने यहाँ से कैलकुलेशन करके हमारा बॉटम जाल है उसका हमने रेडियस निकाल लिया, माइनस कर लिया, तो हमारा 42.5 में माइनस किया तो हमारा ये बॉटम जाल है इसका रेडियस मालूम चल गया। जो हमको डाया मालूम चल गया, रेडियस मालूम चल गया, हाइट मालूम चल गया, ठीक है। तो मैं आपको पूरा एक अलग से डायग्राम बनाकर फिर आपको कैलकुलेशन पूरा समझाते हैं। जैसे कि आप लोगों के सामने मैं एक और अलग से डायग्राम बनाया हूँ, यहाँ पर देख सकते हैं जो कैलकुलेशन जो आपका है बार मार्क वन के लिए, ठीक है। ये हमारा अलग से एक डायग्राम बना हुआ है, ठीक है। तो हमारा जहाँ तक स्टील गया है, जो एल हुआ है बीम में घुस, इस साइड भी गया है, इस साइड भी एल होके बीम में आया हुआ है, तो हमने यहाँ से लेके यहाँ तक स्टील को दर्शा दिया है, ठीक है। हमने इसका नाम दे दिया यहाँ से कितना एस, ठीक है, ठीक है। ये हमारा यहाँ से लेके ऐसे स्टील जा रहा है, इधर भी एल होके बीम में घुस रहा, इधर भी एल होके बीम में घुस रहा है। तो हमारा यह स्टील जहाँ तक गया था वहाँ तक को हमारा डाया पता है, ठीक। तो उसका हम हाफ कर देंगे तो यहाँ से हमारा इसका हमको पता चल जाएगा तीन मीटर एक सौ पचहत्तर एम एम, ठीक। यहाँ से हमारा यहाँ तक का डिस्टेंस मालूम चल गया, यहाँ से जहाँ तक स्टील है, यहाँ पर आप ध्यान से देखिए, यहाँ तक आपका स्टील है ना, यहाँ इस बीम के लास्ट तक स्टील आ रहा है, ठीक है। तो हमारा अंदर अंदर डिस्टेंस पता है कि ठीक है पाँच मीटर पाँच सौ पचास एम एम है, तो चार सौ इधर से जोड़ लिया, चार सौ इधर जोड़ लिया, यानी कि हमारा जहाँ तक स्टील एल होके घुसा है वहाँ तक का हमारा डाया मालूम चल गया, ठीक। तो यहाँ पाँच हज़ार पाँच सौ पचास एम एम प्लस चार सौ एम एम प्लस चार सौ एम एम, यानी दोनों साइड में चार चार सौ एम एम हमने जोड़ लिया, तो छः मीटर तीन सौ पचास एम एम हमारा क्या आया, यहाँ से लेके यहाँ तक का जहाँ तक स्टील गया वहाँ उसका डिस्टेंस हमको मालूम चल गया। तो हमने इसका नाम दे दिया एस। यहाँ पर ध्यान से देखिए, इसका हाफ जब करेंगे तो तीन मीटर एक सौ पचहत्तर एम इधर आ जाएगा, तीन मीटर पचास, तीन मीटर एक सौ पचहत्तर एम इधर आ जाएगा, ठीक। तो हम यहाँ से आपको राइट एंगल एक यहाँ से जब लाइन मारेंगे तो हमारा हो जाएगा राइट एंगल में हमको त्रिभुज मिल जाएगा, यानी ठीक है, यहाँ पर मिल गया आपको, ठीक है। राइट एंगल में हमारा त्रिभुज मिल गया, ठीक है। तो हमने इसका नाम दे दिया पी क्यू एन ओ, ठीक है, एन क्यू ओ, ठीक है। तो हमारा ये ध्यान से देखिए, फिगर को आप समझिए, ठीक है। तो हमारा यहाँ से लेके यहाँ तक का स्टील का डाया मालूम चल गया, हाफ किए तो ये डिस्टेंस मालूम चल गया, ठीक है। ये डिस्टेंस अपना चार मीटर नौ सौ संतावन एम एम जो आया है, नौ चार मीटर नौ सौ संतावन एम एम जो आपका यहाँ से ये हमारा ये मालूम चाहिए, ये हमको क्या है, ये आप ध्यान से देखिए। यहाँ पे जो हमारा जो बार मार्क वन यानी बॉटम जो स्टील है उसका हमने रेडियस निकाला था, ठीक है, फोर्टी, ठीक है ना, forty nine fifty seven point five जो आपको दिख रहा है, चार मीटर नौ सौ संतावन एम एम जो दिख रहा है, इसका ये रेडियस है, ठीक है। हमारा सेंटर का रेडियस दिया हुआ था, तो हमने जो इसका हमको निकालना है, ठीक है, इस वाले स्टील का बॉटम जाल का हमको रेडियस पहले निकाल लिए, क्योंकि हमारा जो भराई जो टोटल एक सौ पचहत्तर था, तो हमने सेंटर से माइनस कर लिया, हमारा स्टील यहाँ तक है तो यहाँ तक का हमको रेडियस मालूम कर लिया, तो वही रेडियस यहाँ पे आपको ये हमारा, ठीक है, मालूम चल गया। तो अब हमारा त्रिभुज बन रहा है, ठीक है, एन क्यू ओ। तो हमने यहाँ पे क्या किया, हमारा जो बन रहा है, ठीक है, एन ओ क्यू, ठीक है, एन ओ क्यू। तो हमारा इसमें क्या मालूम है, परपेंडिकुलर मालूम है, ठीक है, यानी कि हाइपोटेनस भी हमारा इसका मालूम है, ठीक है, और इसका एल भी मालूम है, ये हमारा बेस हमको निकालना है, ठीक है। तो इसका हमारा जो फॉर्मूला होता है, हम साइन थीटा के यूज करेंगे, sine theta by P by H, perpendicular by hypotenuse, ठीक है। ये हमारा साइन थीटा का फॉर्मूला होता है पी बाई एच। तो हमको इसमें क्या मालूम है, आपको ध्यान से देखिए, हमको पी मालूम है, पी मालूम है, ठीक है, परपेंडिकुलर, और हाइपोटेनस भी हमको कर्ण भी मालूम है, ठीक है। तो हमारा बेस निकालना है, ठीक है। तो हमारा बेस निकालने के लिए हमारा फार्मूला क्या होता है, पी बाई एच, हमको साइन थीटा निकालना है, ठीक है। ये हमको थीटा निकालना है, यानी कि ये जो एंगल है ना, ये जो एंगल बन रहा है, ठीक, हमारा ये डिस्टेंस मालूम है, ये डिस्टेंस मालूम है, यहाँ पर देखिए 90 डिग्री का एंगल बन रहा है, तो हमारा जो थीटा का वैल्यू निकालना है, थीटा का वैल्यू मतलब यहाँ से लेके यहाँ तक का हमारा एंगल निकालना है, ये हमारा कितना डिग्री पे है, इसका हमारा डिग्री निकालना है। तो जो हमारा इसका डिग्री निकालने के लिए हमारा क्या जो 90 डिग्री का बन रहा है यहाँ पे, तो हम इसका इस एरिया का यहाँ का डिग्री निकाल रहे हैं, ठीक है। तो आप ध्यान रखिए ये हमारा 90, इसका डिग्री हमको पता करना, साइन थीटा का जो हमारा निकालेंगे पी बाई एच करेंगे तो हमारा पी पता है और एच पता है, जब इसका कैलकुलेशन करके आएंगे साइन थीटा बराबर हमारा कितना होगा, 0.64 हो जाएगा, ठीक। तो हम इसको साइन इनवर्स करेंगे, साइन इनवर्स करेंगे यानी 0.64 का करेंगे साइन इनवर्स। इसको हमको साइन इनवर्स इसलिए किया कि हमको यहाँ पे थीटा का जो, ठीक है, ये हमारा थीटा का वैल्यू निकालना है, जो हमारा जो डिग्री जो बन रहा है, डिग्री निकालना है, यहाँ से लेके यहाँ तक का कितना डिग्री होगा, ठीक है। साइन थीटा को जब इन्वर्स कर दिए तो हमारा डिग्री निकल के आ गया, ठीक है। जो थीटा का वैल्यू हमारा आ गया। यहाँ साइन थीटा का वैल्यू जो हमारा डिग्री में आ गया, ठीक है, वो हम ध्यान से देखिए thirty nine point seven nine हमारा निकल के आ गया, ठीक। अब हम जो हमारा इतना निकल के आया, हमने टू थीटा कर दिया। टू थीटा क्यों किया, यहाँ पर ध्यान से देखिए, एक हम, एक हमारा थीटा ये, एक थीटा यानी सेम हमारा ये हमारा जो सेम ये डिस्टेंस भी सेम होगा, ये डिस्टेंस भी सेम होगा, इधर भी ये डिस्टेंस सेम होगा, ये डिस्टेंस सेम होगा, इसलिए हमने यहाँ पे टू थीटा कर दिया। जब हम टू थीटा कर दिए सेवेंटी नाइन पॉइंट फाइव एट निकल के आ गया, ठीक है, ठीक है। हमने टू थीटा किया तो हमारा डिग्री निकल के आ गया, डिग्री निकल के आ गया, ठीक है। टू थीटा कर दिया तो हमारा इसको हमने साइन इनवर्स करके डिग्री में ले लिया, ठीक है, टू थीटा कर दिया, यानी कि हमारा यहाँ से यहाँ पर ये डिग्री निकला था तो हमारा यहाँ से यहाँ निकल गया टोटल, ये डिग्री प्लस ये डिग्री दोनों का हमारा क्या डिग्री निकल गया, कितना डिग्री में ये हमारा निकला हुआ है, ठीक है, ये हमारा डिग्री पता चल गया, ठीक है। जब हमारा ये टू थीटा के करेंगे तो हमारा यहाँ से हम अब हमको क्या करना, एक हमको ये मालूम चल गया, तब हमको यहाँ से लेके यहाँ तक का डिग्री निकालना है, तो हम जो इसको रेडियन में कन्वर्ट कर देंगे, जो डिग्री में निकला है अब हम इसको क्या करेंगे, रेडियन में कन्वर्ट कर देंगे। रेडियन में जब कन्वर्ट कर, करेंगे तो इसको one point three double eight निकल के हमारा रेडियन में इसका वैल्यू निकल के आएगा। जब हमारा रेडियन में वैल्यू निकल के आ जाएगा उसके बाद now find, find the arc length. अब हमको निकालना है कितना, एस का लेंथ, ठीक है, find the arc length. Arc length का हमको फॉर्मूला निकालना है, इसका फॉर्मूला होता है S equal to R theta, ठीक है। ये हमारा, ये ध्यान रखिएगा, इसका जो फॉर्मूला होता है S equal to R theta, ठीक है। हमको एस निकालना है, मतलब यहाँ से लेके यहाँ तक का लेंथ निकालना है, ठीक है। फाइंड द आर्क लेंथ, जब आर्क लेंथ का फॉर्मूला होगा क्या होगा हमारा आर, ठीक है, एस बराबर आर इक्वल टू थीटा, तो हमको एस, एस का तो निकालना है, आर हमको पता है, ठीक है। आपको ध्यान से रखिएगा, आर हमको मालूम है। यहाँ पर देखिए आर जो हमारा मालूम है, आर तो हमारा की हमने निकाल लिया था। अब हमको क्या निकाला था यहाँ पे, थीटा वन, जो थीटा वन जो हमारा यहाँ तक था, हमारा रेडियन में उसको कन्वर्ट कर दिए थे, या डिग्री निकला था उसको रेडियन में कन्वर्ट किए थे, जो हमारा थीटा वन आ गया। थीटा वन का जो वैल्यू कितना है one point three double eight, ठीक है। वो हमें जब इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा यहाँ पे मीटर में हमारा एम एम में निकल के आ जाएगा, यानी छः मीटर आठ सौ पचासी एम एम, ठीक है, ये हमारा, ठीक है, ये हमारा एम एम में निकल के आ गया छः हज़ार आठ सौ पचासी M M point nine five M M हमारा ये टोटल हमारा छः हज़ार आठ सौ पचासी एम एम हमारा क्या आर्क लेंथ निकल के आ गया, यानी छः मीटर आठ सौ पचासी एम एम, ठीक है। यहाँ से लेके जो हमारे इसका जो वैल्यू निकल के आया कितना निकल के आया छः हज़ार आठ सौ पचासी एम एम, ठीक है। वो ऐसे ही हमारा सेम टू सेम हमारा बॉटम जाल का हमने इसके बॉटम जो स्टील है, बॉटम बार्क है, बॉटम जो बार है उसका हमने क्या किया, इसका लेंथ निकाला। अब हमको ऐसा ही सेम टू सेम हमारा जो टॉप बार मार्क टॉप जो टॉप में दिया है उसका बार मार्क टू का भी निकालना है। तो हमने जो सेंटर का हमारा रेडियस दिया हुआ था तो हमने माइनस किया। अब हमको क्या करना पड़ेगा, प्लस करना पड़ेगा हमारा टॉप का रेडियस निकालने के लिए, ठीक। एज it is हमारा कैलकुलेशन सेम टू सेम वही रहेगा, ठीक है। ये भी जो बार मार्क है जो हमारा उसका भी हमारा सेम टू सेम यहीं तक आएगा। स्टील दोनों का एक ही बराबर आएगा। आरसी ड्राइंग में आप ध्यान से देखिएगा दोनों का स्टील यहीं तक दिया होता है, वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ।
जो टॉप में आपका बार आ रहा है, देखिए यहाँ पे बॉटम बार भी हमारा लास्ट तक जा रहा है कॉलम में, ये टॉप बार भी हमारा लास्ट तक जा रहा है, इस साइड भी हमारा दोनों सेम जा रहा है, वो आपको ध्यान से देखना है। जैसे हम लोगों ने बार मार्क वन का निकाला था, वैसे ही हमको टॉप का हमारा जो हमारा बार मार्क टू है उसका भी हमको रेडियस निकालना होगा। ये तो हमारा गिवन ड्राइंग में दिया होता है, तब हमने माइनस किया था तो बार मार्क वन का हमारा रेडियस मालूम चल गया था। अब हम इसमें प्लस करेंगे तो बार मार्क टू का रेडियस मालूम चल जाएगा। वैसे ही हमका अंदर अंदर का डाया मालूम है तो चार सौ इधर से ऐड कर लिया, चार सौ इधर से ऐड कर लिया। हमारा चार सौ पचास का था तो पचास एम कवर कट के कटेगा, इसलिए हम चार सौ ही ऐड कर रहे हैं। चार सौ पचास का था, इधर से ही पचास एम कवर कटेगा, इसलिए हम चार सौ ही ऐड करेंगे। तो हमारा डाया मालूम चल जाएगा, हमारा रेडियस मालूम चल जाएगा। ये हमारा यहाँ से यहाँ सेंटर टू सेंटर, यहाँ से हमारा जहाँ से बॉटम चालू, bottom dome चालू होता है वहाँ से ये हमारा सेंटर का हाइट एक मीटर दिया हुआ है, ठीक है, वो ध्यान से रखिएगा। फिर मैं आपको बार मार्क टू का पूरा फिगर बना के मैं क्लियर से समझाता हूँ। ये ठीक है, हमारा बार मार्क टू है, ठीक है, हमारा बार मार्क टू का भी सेम टू सेम हमारा जो हमारा ये डिस्टेंस निकल के आया, ठीक है, हम ध्यान से रखिएगा जो हमारा ये तो जो सेम टू सेम डाया है, ठीक है, तीन मीटर एक सौ पचहत्तर एम एम, ठीक है, हमारा यहाँ से लेके यहाँ तक का टोटल अपना कितना है वो आपको ध्यान रखना है, ठीक है। यहाँ से यहाँ तक का हमने इसमें इस वाले में हमने निकाल के दिखाया छः मीटर तीन सौ पचास एम एम था, ठीक है, यहाँ भी हमारा कितना है छः मीटर तीन सौ पचास एम एम ही है, ठीक, क्लियर। तो अब हम जिसका हाफ करेंगे तो कितना होगा तीन मीटर एक सौ पचहत्तर एम एम, यानी कि हमारा एन से लेके क्यू तक का डिस्टेंस मालूम चल गया। ये हमने रेडियस निकाल लिया, ठीक है, ये हमारा रेडियस निकल गया बार मार्क टू का, यानी टॉप जो बार है उसका हमको रेडियस निकालना है, सेंटर का ही हमको रेडियस ड्राइंग में दिया होता है तो हमको टॉप जो स्टील है उसका हमको रेडियस निकाल लेना है। अब हमारा ट्रेंगल बन रहा है वो हमको ध्यान ध्यान रखिएगा, एन, ठीक है, एन ओ क्यू हमारा ये ट्रेंगल बन रहा है, एक साइड इधर ट्रेंगल बनेगा, एक साइड इधर ट्रेंगल बनेगा, ठीक है। तो हमको क्या करना है, ये जो थीटा है ना, थीटा, थीटा को हमको वैल्यू निकालना है, इसका डिग्री निकालना है। तो उसके लिए हमको फार्मूला क्या आता है, sine theta, sine theta equal to P by H होता है, वो आपको ध्यान रखिएगा। पी हमको जैसे इसमें हमने निकाला था साइन थीटा का वैल्यू पी बाई एच होता है, ठीक है, यानी पी अपना ये, ये हो गया और एच अपना कर ये हो गया, ठीक है। तो हमको ये हमको थीटा का वैल्यू निकालना है, यानी कि जो हमारा जो एंगल बन रहा है इसका जो डिग्री बन रहा है इसका वैल्यू निकालना, sine theta by P by H करेंगे तो हमारा हमको पी मालूम है, ठीक है, हमको एच मालूम है, तो जो इसका कैलकुलेशन करेंगे zero point six two nine आएगा, तो हमारा जो थीटा का वैल्यू आएगा वो डिग्री में आएगा, ठीक है, डिग्री में 39 डिग्री आ गया। अब हम इसको साइन इन हमको टू थीटा कर देंगे, यानी कि हमको ये एक थीटा मालूम चल गया और इधर करेंगे टू थीटा हो जाएगा। जब टू थीटा करेंगे तो यानी कि इस साइड का हम यहाँ के इसका डिग्री मालूम चल गया तो हमको यहाँ से लेके यहाँ तक का डिग्री मालूम करना है, तो इंटू टू कर दिया तो हमारा इंटू टू करेंगे सेवेंटी एट हमारा निकल के आ जाएगा सेवेंटी एट, ठीक है। अब हम इसको साइन, साइन इनवर्स में हम इसको कन्वर्ट करेंगे, ठीक है। साइन इनवर्स पर जब हम कन्वर्ट करेंगे तो 1.36 हमारा निकल के आएगा, ठीक है। तो अब हमको नाउ अब हमको इसको हमारा ये हमारा cutting length निकालना है। cutting length निकालने के लिए हमारा क्या formula, S equal to R into Q होगा, ठीक है, आर इंटू थीटा, मतलब आर मतलब आर इंटू थीटा होता है। ये हमारा इस, इसका जो cutting length निकालना है, इसका जो फार्मूला होता है, इसका लेंथ जब हम निकालेंगे आर इंटू, ठीक है, R into theta, theta one जो हमारा है उसका हम वैल्यू हमको मालूम चल गया, ठीक है। टू थीटा कर दिया है हमको, डिग्री में था उसको हमको जो डिग्री में वैल्यू आएगा, ये डिग्री में वैल्यू आया हुआ है, इसको रेडियन में आपको डिग्री में जो वैल्यू आएगा उसको रेडियन में कन्वर्ट करेंगे, ये रेडियन में है, ठीक है, ये हमको रेडियन में डिग्री में आने के बाद रेडियन में कन्वर्ट करना है, ये चीज़ आप मत भूलिएगा, ठीक है। अब इसका जो फार्मूला होगा आर इंटू थीटा वन, यानी कि हमारा जो हमारा रेडियन में कन्वर्ट किया हमारा यहाँ से यहाँ तक का वो हमारा वैल्यू कितना है, हमको आर तो मालूम है, ठीक है, आर का वैल्यू पुट कर दिया, हमारा जो हमारा रेडियन का जो हमारा वैल्यू आया हुआ वो पुट कर दिया। जब इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा निकल के आएगा छः हज़ार आठ सौ चौंसठ एम एम हमारा ये निकल के आएगा, ठीक है, वैल्यू। इसका जो हमारा आर्क लेंथ है, इसका जो लेंथ निकल के आएगा छः हज़ार आठ सौ चौंसठ एम एम हमारा इसका cutting length निकल के आएगा। तो आप आशा करता हूं कि आप लोग इस वीडियो में जरूर सीखे हों, कुछ ना कुछ जरूर सीखे होंगे। अगर आप लोगों ने कुछ ना कुछ जरूर सीखा है तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you watching my video.